Hi, I am Bhavik Thakkar. Welcome to Btitude. If you are more comfortable with English language, please hit the I button and it will take you to the English version of exact same video. लेकिन अगर आप हिंदी लैंग्वेज से ज़्यादा कंफर्टेबल है तो फिर इसी वीडियो में बने रहिए। देखिए, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Profit and Loss के उन क्वेश्चंस के बारे में जहां पे दो चीज़ें बेची जाती है और हमें यूजुअली दोनों को मिला के कंबाइंड कितना प्रॉफिट या लॉस परसेंटेज हुआ ये ढूंढना रहता है। अब आप बोलोगे सर ये तो बहुत ही ईजी है, ये क्वेश्चंस को तो हम यू उड़ा देंगे, एक ही तो formula चाहिए आर स्क्वायर बाय हंड्रेड। अगर आप भी उनमें से हो जो ऐसा मानते हैं तो आपके पास सिर्फ हाफ नॉलेज है। और हाफ नॉलेज का प्रॉब्लम ये है कि ये कुछ नॉलेज नहीं होने से भी बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। होता क्या है, जिसके पास नॉलेज नहीं है वो ये वाले क्वेश्चन करेगा ही नहीं, जीरो मार्क्स लेके आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, उस क्वेश्चन में उसके जीरो मार्क्स होंगे। लेकिन जिसके पास हाफ नॉलेज है वो फिर होता तो बहुत ओवर कॉन्फिडेंट है, उसको नहीं पता ना, वो तो सोचता है सब पता है मुझे, अटेम्प्ट करेगा, नेगेटिव मार्क्स लेके आएगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे समझिए, जब आप सिर्फ एक formula मेथड के साथ जा रहे हो ना तो वो बहुत ही डेंजरस है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। आपने एक बुक के बारे में सुना होगा, बहुत ही बढ़िया बुक है, बहुत ही फेमस बुक है। ये बुक जो है मार्शल गोल्डस्मिथ ने लिखी है, उसका टाइटल समझना, what got you here will not get you there. समझ में आ रहा है? कुछ समझ में आया टाइटल? वो ये बोलना चाह रहे कि वो स्ट्रेटेजी, वो स्किल, वो मेथड जिसके थ्रू आप यहां तक पहुंचे हो, यहां तक सक्सेसफुल हुए हो ना, आप सब ग्रेजुएट हो, कुछ तो सक्सेसफुल हो। तो ये जो भी मेथड, जो भी स्ट्रेटेजी आपने यूज की है यहां तक पहुंचने में, वो आगे यूज नहीं होने वाली, उसका कोई काम नहीं है, उसका कोई रोल नहीं है। समझ में आ रहा है? तो अगर देखिए, क्योंकि यहाँ पे जो है ना यूनिवर्सिटी एग्जाम में आप रट्टा मार के भी पास हो सकते हो, formula याद करके भी पास हो सकते हो, लेकिन आगे जो है ना वो competitive exam है, तो वहां पे एप्टीट्यूड जरूरी है। समझ में आ रहा है? तो देखिए क्यों अलग है, अलग स्किल क्यों चाहिए, क्योंकि वही तो है, अगर ये जॉब जो दे रहे हैं उनको आपकी एजुकेशन सिस्टम पे भरोसा होता तो फिर आपके ग्रेजुएशन का जो मेरिट लिस्ट बनेगा उसी के ऊपर से आपको जॉब दे देते कि अच्छा भैया आपका 80% है, ले लो जॉब। होता ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे तो 80% आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है ना वो मैटर करता है, क्योंकि वहां पे रियल स्किल आपकी चेक हो रही है। तो करना क्या है आपको, आपको formula से नहीं होने वाले, समझ में आ रहा है, रियल एप्टीट्यूड डेवलप करना है। वही तो चीज़ है ये, इसको एप्टीट्यूड टेस्ट भी तो बोलते हैं ना, एप्टीट्यूड आपका वो चेक कर रहा है, तो वहां चीटिंग से काम नहीं बनने वाला, कोई formula से काम नहीं बनने वाला, आपको आपके अंदर का एप्टीट्यूड दिखाना है। और वो कैसे होगा, उसी के ऊपर तो हम काम करते हैं, हम आपका एप्टीट्यूड बनाते हैं। Btitude क्या करता है, आपको सिर्फ formula कभी रट्टा नहीं मरवाता, आपके अंदर विजुअलाइजेशन टेक्निक डेवलप करता है।
और वो जब होती ना तो वही एप्टीट्यूड है, क्वेश्चन यू सॉल्व होंगे, चुटकियों में हम निपटाएंगे। तो आज भी इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस ले रहे हैं उसी टाइप के, लेकिन आप देखिए आपके पास जो नॉलेज है उससे ट्राई करना और फिर आप देखना कि जो Btitude की मेथड है उससे हम किस तरह से उस क्वेश्चंस को उड़ाते हैं, लेकिन लॉजिक से, कोई formula से वो नहीं उड़ पाएंगे। ठीक है, तो अंत तक बने रहिए, बहुत ही मजा आने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। चलिए तो सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि जो ये Btitude की विजुअलाइजेशन वाली टेक्निक है वो एग्जैक्टली है क्या। वैसे देखिए मैं यहाँ पे आपको आई बटन दे देता हूँ, यहाँ पे आपको परसेंटेज की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने सब यहाँ पे डिटेल में समझाया है, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत ब्रीफ में समझा देता हूँ। ये जो मेथड है वो और कोई भी नहीं, रेप्लिका मेथड है। और आपको पता है रेप्लिका मेथड यानी क्या, जब भी कोई परसेंटेज या रेशियो के ऊपर से हमारा खुद का एग्जाम्पल ले ले, जैसे 20% प्रॉफिट, तो हम क्या बोलेंगे भाई अगर कॉस्ट 100 है तो सेलिंग प्राइस जो हमारी हो जाएगी वो 120, यानी कि एक खुद का एग्जाम्पल ले लिया। समझ में आ रहा है, जहां पे 20% प्रॉफिट हो रहा हो। तो यहां से क्या होता है कि विजुअलाइज करना आसान हो जाता है और हम इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। देखते देखिए किस तरह से आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पहले आपको पोज करना है, आपको खुद को सोचना है, क्योंकि सीखने का ये सबसे बढ़िया मेथड है। पहले सोचो, देखो मत, जब सोचोगे और बाद में देखोगे तो समझ में बहुत ही सही तरह से आएगा। ठीक है, ओके, इसका आंसर क्या आएगा? देखिए काफी लोगों का आंसर आ गया है ना, कुछ ना कुछ तो आपने आंसर निकाला। आंसर एक्चुअली है कैन नॉट बी डिटरमाइंड, यानी कि तय नहीं कर सकते, इतनी पूरी इंफॉर्मेशन ही नहीं है। नहीं समझ में आया आपको? लगता है क्या सर, सर ऐसे तो हमने क्वेश्चन किए, इसका आंसर तो यही होता है। नहीं होता, वही तो प्रॉब्लम है। जब आप रट्टा मारते हो, समझते नहीं हो ना, तो ये चीज होती है। वही मैं आपको बता रहा था। देखिए आप समझे नहीं ना, अगर मेरे पास मान लो एक पेन है और एक स्कूल बैग है, अगर मैंने पेन को 20% प्रॉफिट पे बेच दिया, 20% लाभ हो रहा है पेन पे, लेकिन जो दूसरा स्कूल बैग था उसको मैंने 20% हानि पे बेच दिया, तो ओवरऑल क्या होगा? क्या यहाँ पे जो ओवरऑल होगा दोनों मिला के, या तो अगर मैं उल्टा कर दूं ना कि स्कूल बैग को 20% है ना लाभ पे बेच दूं और जो पेन है उसको 20% नुकसान पे बेच दूं, तो क्या सेम आएगा आंसर?
नहीं आएगा ना, तो वही तो समझना है। मैंने तो सिर्फ इतना बोला है, समझो एक चीज और दूसरी चीज, अब ये दूसरी चीज अलग भी तो हो सकती है, कहाँ बोला सेम है, है ना। तो ये चीजें समझा करो। मैंने जानबूझ के एक ऐसा थोड़ा गूगली डाला था, है ना, समझ में आया कि आप ध्यान दे रहे हो कि नहीं, कहाँ पे है आपका दिमाग, है ना। और वही भी पता चल जाए कि वो हाफ नॉलेज है ना, वो ज्यादा डेंजरस है, ठीक है। अच्छा चलिए, अब मैंने थोड़ा दे दिया है ना, यहाँ पे मैंने बोल दिया है कि दोनों चीजों की लागत समान है। अब आंसर क्या आएगा, चलो बता दो, अब क्या आएगा फाइनल आंसर। अच्छा देखिए यहाँ पे भी देखिए काफी लोगों का आंसर आया है चार परसेंट लॉस, है ना, यानी कि चार परसेंट की हानि हो रही है, जो कि गलत है। कुछ लोगों ने तो दिया है, क्यों दिया है? क्योंकि उनको याद है ना कि जब भी ऐसा होता है ना बीस परसेंट लाभ बीस परसेंट हानि, दो चीजें बेचते हैं तो यही फॉर्मूला होता है R square divide by hundred percent का हानि होता है, यानी कि लॉस होता है। बस ये रट्टा मार दिया है, वो हम ध्यान ही नहीं रखते कि वो एग्जैक्टली कब है, क्यों है, है ना। तो वहां पे आपने लगा दिया बीस का स्क्वायर चार सौ अपॉन सौ, चार परसेंट लॉस, गलत है भाई, गलत है, गलत है आंसर। बाकी लोगों ने सही आंसर दिया है, उनको पता है क्यों गलत है, क्योंकि यहां पे देखिए समझने वाली बात क्या है, लागत समान है ना, तो लागत समान है तो भाई इसका तो मतलब बीस परसेंट लाभ जितना होगा उतना ही बीस परसेंट हानि होगी, तो फिर एक दूसरे से एकदम उल्टा आएगा, तो नो प्रॉफिट नो लॉस होगा, है ना। तो ना ही कोई आपको लाभ होगा ना ही कोई नुकसान, जीरो रुपए का लाभ है भाई इसमें, है ना। अब एग्जाम्पल लेके भी इसको विजुअलाइज कर, वैसे जरूरत नहीं है, सीधी सी बात है, पर चलो आपको एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं कि भाई सौ रुपए की चीज है, बीस परसेंट लाभ यानी एक सौ बीस में बेच दी है, सौ रुपए की दूसरी चीज है, बीस परसेंट की हानि की है तो अस्सी में बेच दी है, तो दो सौ ही हुआ ना, कॉस्ट भी दो सौ, सेलिंग प्राइस भी दो सौ, काय का लाभ और काय का नुकसान, है ना, कोई हानि नहीं है इसमें। पर वही है ना, जब हम फॉर्मूला रट्टा मारते हैं ना, हमारे दिमाग में क्या भर जाता है, गोबर भर जाता है। ये मैं बता रहा हूं वही होता है। काफी लोगों ने आंसर दिया है, देखिए आप में से, है ना, कि चार परसेंट लॉस, सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। तो वही चीज है, या अब याद आ रहा है, देखिए सोचिए कब एग्जैक्टली याद रखना है, उस फॉर्मूला को यूज करना है। याद आ रहा है? अब याद आ रहा है? यस, तब यूज करना है जब उसका जो विक्रय मूल्य है ना वो एक ही हो, दोनों चीजों का विक्रय मूल्य जिसपे आप बेच रहे हो, सेलिंग प्राइस सेम होनी जरूरी है। याद ही नहीं रखते हम, ऐसे ही आधी अधूरा नॉलेज लेके चले जाते हैं। तो ये चीज समझो, आप में से काफी लोगों से ये गलती हुई होगी तो अब समझ में आ रहा होगा, है ना।
क्लियर है अब? तो ये देखिए यहाँ पे आप कर सकते हो, ठीक है। क्यों? अब देखिए खास ध्यान रखिए कब ये फॉर्मूला यूज करना है। जब दो चीजें बेच रहे हैं, एक पे जितना प्रतिशत लाभ है उतना ही प्रतिशत दूसरे पे हानि है, याद रहेगा, सेम होना चाहिए। थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो ये फॉर्मूला नहीं चलेगा। तो वही प्रॉब्लम है ना, फॉर्मूला की दिक्कत ही यही है। और दूसरी चीज, दोनों चीज का विक्रय मूल्य एक ही होना चाहिए, सेम, कोई अलग नहीं होना चाहिए। अगर ये तीन चीज है ना, समझ में आ रहा है, दो चीज बेची है, विक्रय मूल्य एक ही है और वो प्रतिशत दोनों के सेम है, और वो भी एक लाभ में एक हानि में, ये सब अगर जुड़ जाए बाद में रट्टा मारा हुआ फॉर्मूला काम आता है। पर ये तो फिर इसी क्वेश्चन में काम आएगा, थोड़ा भी मैं बदल दूंगा ना क्वेश्चन काम नहीं आएगा, तो उसके बाद फिर आप कौन सी मेथड करोगे, है ना। तो इसीलिए तो मैं बोल रहा हूं कि आपको ये विजुअलाइजेशन पावर की जरूरत है, एप्टीट्यूड को रियल सेंस में डेवलप करने की जरूरत है, तो वो हम करेंगे, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन को सॉल्व करने का, अब इसमें आपका आंसर सही है भाई, फॉर्मूला से हम करेंगे तो आपका सीधा 20 का स्क्वायर 400 डिवाइड बाई 100 यानी 4% आपको लॉस होगा। चलो मैं मानता हूं, और यहाँ पे मैं ये भी बोल सकता हूं कि अगर एग्जैक्टली ऐसा है ना तो ये फॉर्मूला काम का है। मैं आपको शॉर्टकट तो दे रहा हूं, विजुअलाइजेशन वाला मेथड तो दे रहा हूं, वो भी 15-20 सेकंड में आ सकता है अगर आपने अच्छी तरह प्रैक्टिस की है, लेकिन फिर भी इससे तो वो हार जाएगा, वो तो है, क्योंकि ये सीधे सीधा फॉर्मूला है। लेकिन फॉर्मूला का प्रॉब्लम कैसे सिर्फ इसी में चलेगा। अब एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन अब थोड़ी आएंगे, सबको पता ही है फॉर्मूला हर एक बुक में दिया गया है, है ना। अब ये लोग कंपटीशन चेक करते तो ऐसा पूछने ही नहीं वाले, ठीक है। तो कुछ नया चाहिए, चलिए देखते हैं। फिर भी देखिए इस क्वेश्चन को भी मैं आपको सॉल्व करके बताता हूं, फिर इससे हम समझेंगे कि आगे के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे देखिए 20% लाभ, 20% लाभ का आपको एक रेप्लिका बनाना है ना भाई, कि कॉस्ट क्या होगा, सेलिंग प्राइस क्या होगा, है ना, आपका लागत और आपका विक्रय, है ना, दोनों मूल्य क्या है। अब देखिए यहाँ पे 20% लाभ कब होता है, 100 की चीज़ 120 पे बेचते हो, तो यानी कि एक तरीके से बोलो तो 5 की चीज़ 6 पे बेचते हो, 20 तो दोनों में कॉमन है, 20 इंटू पाँच सौ, बीस इंटू छः, एक सौ बीस, ठीक है। अच्छा 20% हानि कब होती है भाई, 100 की चीज़ 80 पे बेचते हैं, या तो दूसरे लैंग्वेज में बोलो तो 5 की चीज़ 4 में बेचते हैं, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल है। लेकिन यहाँ पे विक्रय मूल्य तो एक ही होना चाहिए, यहाँ पे तो ये 6 है, ये 4 है, क्या करना है सब सिखाया है मैंने, है ना, परसेंटेज में देख लो, रेशियो में देख लो, आगे वाले टॉपिक्स पढ़ो तो समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए 6 और 4 का एलसीएम क्या होता है, 12 होता है, तो 12 करना है दोनों को और कुछ भी नहीं। यहाँ पे 12 यानी डबल, तो दोनों को डबल कर दो भाई, 10 बारह, चार का बारह यानी तीन गुना, तो यहाँ पे तीन गुना कर दो भाई पंद्रह। अब यहाँ पे देख लो ना, कॉस्ट कितनी आई पच्चीस, सेलिंग प्राइस कितनी आई भाई चौबीस, तो फिर हानि हुई ना, लॉस हुआ, कितना हुआ पच्चीस से चौबीस, एक का लॉस किस पे होता है हमेशा कॉस्ट प्राइस पे, पच्चीस पे एक बाई पच्चीस यानी परसेंटेज में कितना होता है भाई चार परसेंट लॉस। तो यही है, है ना। इसमें शायद आपका पंद्रह बीस सेकंड बिगड़ जाए, मानता हूं मैं, ठीक है, लेकिन इसमें जल्दी आ जाएगा। लेकिन ये मेथड समझ लो, क्योंकि ये तो सिर्फ एग्जैक्ट इसी सिनारियो में काम है, थोड़ा भी बदल गया ना काम नहीं आएगी। चलिए देखते एक और क्वेश्चन, देखते कि आप इसको कैसे करते हो। पोस्ट कर दो, पहले खुद सॉल्व करो, ठीक है। चलिए मैं इसको हटाता हूं, देखिए कैसे करना है। काफी लोगों ने यहाँ पे सीधा समझ लिया कि फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, कर सकते हैं, है ना। इसमें कोई रेप्लिका लेने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि भाई दोनों सेम ही, एक ही प्राइस पे बेचा है, है ना, एक ही विक्रय मूल्य है, और यहाँ पे लाभ और हानि भी सेम है, एक ही है, तो फिर कर सकते हैं। दो चीजें सब मिला के क्या होगा, पच्चीस का वर्ग स्क्वायर एक सौ छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस डिवाइड बाय हंड्रेड यानी कि six point twenty five percent loss आएगा, या तो आप इसको बोल सकते हो वन बाई सिक्सटीन फ्रैक्शन में, है ना। लेकिन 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 ये आंसर नहीं है। आपने अगर यहाँ पे छोड़ दिया था तो थोड़ा समझो ना, पूछे क्या रुपए में उसको कितने रुपए का हानि हुआ है ये ढूंढना है, परसेंटेज में नहीं। तो अगर आपने नहीं ढूंढा तो वापस पोज करो, इसको ढूंढो। मुझे ये जानना है, ये जो क्वेश्चन है ना ये पूछा गया था एग्जाम में, ठीक है। देखिए कैसे करते, देखिए काफी लोगों ने कर दिया सीधे सीधा कि सर अब तो बहुत इजी हो गया, एक बाई सोलह, एक बटे सोलह और ये नौ हजार छह सौ रुपये तो दिया है, तो सीधा नौ हजार छह सौ का एक बटे सोलह होगा कितना, छह सौ रुपये। तो बोले छह सौ रुपये का लॉस है। ये है गलत, गलत है। क्यों गलत है, समझ में आया कुछ? काफी लोगों ने ये कर दिया, काफी लोग स्मार्ट भी थे, काफी लोगों ने सोचा कि सर मैं तो समझ गया नौ हजार छह सौ में दो चीज थोड़ी बेची है, है ना। अच्छा देखिए यहाँ पे एक्चुअली इंग्लिश वाला जो था वहां पे थोड़ा ठीक लिखा था भाई नौ हजार छह सौ ईच, यहाँ पे वो नहीं लिखा है, वो थोड़ा लिखने का मतलब बनता था कि दोनों नौ हजार छह सौ में, ठीक है, यहाँ पे दो चीज नहीं दोनों लिखना चाहिए, पर ठीक है मैंने इंग्लिश और मैंने समझाया भी था तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो काफी लोगों ने वो समझा, उन्होंने समझा कि सर नौ हजार छह सौ रुपये में दोनों चीज नौ हजार छह सौ, नौ हजार छह सौ में, तो टोटल तो फिर आपका कितना हुआ विक्रय मूल्य डबल हुआ ना, तो फिर ये छह हजार का लॉस थोड़ी होगा, वो भी तो डबल हो जाएगा, बारह सौ का लॉस हो जाएगा, है ना। तो काफी बच्चे स्मार्ट थे, लेकिन वो भी गलत है, वो भी गलत है। क्यों गलत है, कहाँ पे गड़बड़ हो रही है, नहीं समझ रहे, नहीं समझ रहे। देखिए गड़बड़ कहाँ पे मैं बताता हूँ, इसको हेलो इफेक्ट बोलते हैं। हेलो इफेक्ट क्या होती है पता है आपको? पता है ना हेलो, जो भगवान के पीछे सर के पीछे राउंड वाला, वो हेलो के अंदर हम, हम हमारी आंख है ना बंद हो जाती है। हम क्या देखते हैं, जैसे ये क्वेश्चन देखते हैं ना एग्जाम में, हम सोचते हैं अरे यार ये तो वही है, क्रैक कर दिया इसको। अब क्वेश्चन के एक ही एस्पेक्ट नहीं होता है ना, क्वेश्चन का सिर्फ एक चीज नहीं होता जो डिफिकल्ट हो, कोई दूसरी भी चीज करनी होती है, एक ही चीज थोड़ी करनी थी। आपने क्या सोचा, अरे यार ये तो 25 का स्क्वायर 625 बाई सौ छह पॉइंट पच्चीस परसेंट हो गया सॉल्व। लेकिन आगे भी तो देखो है ना, कुछ और भी हो सकता है, वो हमने नहीं समझा, हमने सीधा एक बाई सोलह फिर इसका कर दिया, खुश हो गए एकदम, है ना। आंखें हो गई बंद, आंखों को खुली रखो, समझो ये जो लॉस होता है वो किस पे होता है, लागत मूल्य पे होता है ना, कॉस्ट पे। और ये क्या है, 9600 का डबल भी कर दिया आपने, 19200 में जो बेचा है टोटल, वो तो बेचा है ना, विक्रय मूल्य है। समझ में आ रहा है? तो आपकी लागत थोड़ी थी। तो अब आपके पास इसके बाद दो तरीके हैं सॉल्व करने के। एक, अगर आपने भाई परसेंटेज पढ़ा है, दोनों उसी के तरीके हैं। एक आपको सीधा पता है कि भाई आपका जो कॉस्ट है उसका एक बटे सोलह है, तो जो बेचा होगा उसका तो एक बटे पंद्रह होगा। तो आप सीधा कर दो भाई इसका डबल, यानी कि 19,200 का एक बटे पंद्रह, इतनी हानि हुई। ये तो कर लोगे आप, पंद्रह इंटू एक पंद्रह, चार दो तीस, बारह एक सौ बीस, बारह सौ अस्सी रुपये का हानि हुआ है। ये आपका फाइनल आंसर है। अगर आपको लगता है सर ये कैसे कर दिया सीधा, तो भी मैं चलो बता देता हूं, इन केस आपको कोई भी डाउट है तो देखिए, 16 पे एक लॉस होने का मतलब है कि भाई अगर आपकी कॉस्ट 16 थी तो एक लॉस हो गया और सेलिंग प्राइस तो आपकी 15 हो गई, बेचा तो 15 में है। तो अगर आप ये लॉस को देखो तो सेलिंग प्राइस के हिसाब से तो एक बटे पंद्रह है ना, बस वही मैंने किया है, कुछ भी नई चीज़ नहीं है, है ना। पर ये डायरेक्ट दिख जाना चाहिए, इसे लिख लिख के कितनी चीज़ें करोगे, है ना। थिंक विदाउट इंक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। माइंड में थोड़ा जितना आपका स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाओगे आपकी स्पीड बढ़ेगी, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। वापस ये क्वेश्चन पहले आपको करना है, पोज कर दीजिए, सोचिए, ठीक है। देखिए कैसे करते, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे अगर आपने सोचा फॉर्मूला मेथड लगा देते, कुछ स्टूडेंट ने लगाया, कैसे लगाया देखिए, होता क्या है, जो ये R square upon hundred percentage है ना, वो तब भी यूज होता है जब एक चीज आर परसेंट बढ़ गई और फिर आर परसेंट कम हो गई। वो जो क्रमित इंक्रीज और डिक्रीज, क्रमित बढ़ा, क्रमित उसके बाद कम हुआ, वहां पे भी दोनों मिला के overall R square by hundred percent loss यानी कि कम हो जाती है वैल्यू। ये काफी लोग को पता है। तो काफी लोग फिर क्या करते हैं, उसमें, उसमें जब अलग अलग वैल्यू है तो क्या करते हैं, A plus B plus A B by hundred, है ना।
तो वही लगा दिया। काफी लोग बहुत स्मार्ट है ना, वो क्या करते कि अरे यार हमने तो फॉर्मूला रट्टा मारा है, हम तो यही कर देंगे भाई कि भाई ये 66 पॉइंट्स ये तो लाभ है, टू थर्ड आपका लाभ है और दूसरे पे 20% हानि है, हानि यानी माइनस, और A plus B plus A B by hundred भी तो होता है, तो ये दोनों का मल्टीप्लाई भी तो कर लेंगे, तो प्लस और माइनस का माइनस हो जाएगा टू बाई फिफ्टीन, और फिर इसको आप सॉल्व कर दोगे कि पाँच इंटू दो दस माइनस तीन माइनस दो बटे पंद्रह, तो आप सोचते हो ये तो क्या हो गया पाँच बटे पंद्रह यानी कि तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट। ये काफी लोगों ने कर दिया भाई, गलत है, गलत है, क्योंकि हाँ अगर एक ही चीज पे क्रमित बढ़ोतरी होती और फिर क्रमित उसी में फिर अगर वैल्यू कम हो रही होती तो ये कर सकते हैं, पर ये तो दो अलग-अलग चीजें हैं, वहां पे वो फॉर्मूला नहीं चलता, ठीक है। यहाँ पे कोई फॉर्मूला नहीं चलेगा, आपको करना पड़ेगा खुद का लॉजिक, यानी कि रेप्लिका मेथड। देखिए रेप्लिका मेथड से हम कैसे करते हैं, सीधा देख लेते हैं ना। इसका मतलब है टू थर्ड लाभ होने का मतलब तीन पे दो लाभ, यानी कि आपका कॉस्ट लागत मूल्य तीन थी तो विक्रय तीन पे दो लाभ करके आपने बेच दिया पांच में है, है ना। ऐसा आप फटाक से रेप्लिका ले सकते हो। यहाँ पे बीस परसेंट हानि का मतलब सौ का अस्सी, पांच का चार, पांच रुपए की चीज चार में बेची। लेकिन, लेकिन यहाँ पे आपको बोला है, क्या बोला था, दोनों का सेम क्या है, कहाँ पे गया, हम्म, दोनों चीज एक ही विक्रय मूल्य पर बेची गई है, एक ही विक्रय मूल्य, यहाँ पे तो अलग अलग है। तो एक करो, पांच और चार का एलसीएम बीस होता है, तो दोनों को बीस करना है। पांच का बीस यानी चार से गुना करना पड़ेगा, तो इसको भी चार से गुना कर दो बारह। चार का बीस यानी पांच से गुना किया है तो इसको भी पांच से कर दो पच्चीस। अब देखो total cost thirty seven, total selling price चालीस, प्रॉफिट कितना हुआ थर्टी सेवन का चालीस यानी तीन रुपए प्रॉफिट। प्रॉफिट हमेशा किस पे होता है, आपकी लागत मूल्य कॉस्ट थर्टी सेवन पे, परसेंटेज के लिए इंटू हंड्रेड, है ना। तो ये आपका आंसर था, दोनों मिला के ये होता है, है ना। सॉल्व तो कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे थर्टी सेवन इंटू दस तो तीन सौ सत्तर है तो आठ पे जाना चाहिए, दो सौ चालीस दो टू नाइन्टी सिक्स तो चार बच गया, ये आपका आंसर होगा। और यहाँ तो पॉइंट में दिया होगा तो शायद ये चार बाई छत्तीस ही है ना, ऑलमोस्ट वन बाई नाइन यानी पॉइंट इलेवन होता है, आठ पॉइंट ग्यारह अगर पॉइंट में दिया तो ये सब फटाक से पता चलना चाहिए, है ना। इन केस ऐसा कोई ऑप्शन है, सभी चीजें फिर कैलकुलेशन तो आपके ऊपर है, है ना। मैंने भी इसका भी वीडियो है वो प्लेलिस्ट में जो मैंने आई बटन दिया ना परसेंटेज की प्लेलिस्ट में, कैलकुलेशन के भी शॉर्टकट से देख लीजिए, ठीक है। Btitude के पास सब चीज का हिसाब है, सब चीज का तोड़ है, है ना। कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो हमसे बच के जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए भाई, तो I think ये क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए भाई आगे बढ़ते वापस पोज कर लीजिए, पहले आपको करना है, ठीक है। देखिए किस तरह से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक व्यापारी इतने रुपए में दो चीजें खरीदता है, तो इस बार कॉस्ट सेम है ना, आपकी लागत मूल्य दोनों की। अब ये वैल्यू लेना कोई जरूरी नहीं होता, रेप्लिका में कुछ भी ले सकते तो सौ सौ ले लो ना कि भाई सौ सौ रुपए की चीज थी, है ना। अब जब प्रॉफिट या लॉस होता है, प्रॉफिट या लॉस, तो बोला है पहले में इकसठ परसेंट यानी इकसठ रुपए का लाभ हुआ, दूसरे में बाईस परसेंट की हानि यानी बाईस की हानि हुई, तो दोनों मिला के कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन ही हो जाएगा ना, थर्टी नाइन है ना। तो थर्टी नाइन का आपको प्रॉफिट हुआ, किस पे, टोटल तो दो सौ रुपये हो गए, तो दो सौ और परसेंटेज के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर दो, थर्टी नाइन का आधा यानी कि उन्नीस पॉइंट पाँच परसेंट। तो ये तो विजुअलाइजेशन टेक्निक हुई, लेकिन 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 यहाँ पे देखिए क्या कर सकते थे, क्योंकि आपका लागत मूल्य सेम था ना, तो सीधा एवरेज भी निकाल देते। लागत मूल्य सेम है तो भाई वो तो सीधी सी बात है ना, अगर भाई मैं चालीस किलो का हूं, कोई साठ किलो, चालीस बहुत कम बोल दिया, चलो सत्तर किलो का हूं, ठीक है, कोई दूसरा है वो पचास किलो का है, तो हमारी एवरेज क्या हो गई, पचास, सत्तर और पचास का एवरेज क्या हो गया, साठ। ऐसे ही करेंगे ना हम, है ना। तो यहाँ पे भी वही तो करना था, एक इकसठ रुप इकसठ परसेंट का प्रॉफिट है यानी प्लस इकसठ है, वो लॉस है बाईस परसेंट का, तो बाईस प्रतिशत माइनस कर दो, एवरेज के लिए डिवाइड बाय दो, ये दोनों क्या हो गया, इकसठ में से थर्टी नाइन बाई दो, बात वही थी। तो कंसेप्चुअली भी कर लेते अगर समझ लेते एवरेज है, वही करना है, 360 डिग्री व्यू डेवलप करना है, कोई भी क्वेश्चन को हर एक तरीके से देखना सीखो, बस वही है। अगर आप सीख सकते हो तो फिर यू कर लोगे, है ना, कुछ भी नहीं, चुपटी हो चुकटी हो में, है ना, ऐसे भी कर लोगे, ऐसे भी कर लोगे। ये बहुत इजी था भाई, इसमें कुछ करना ही नहीं था, सीधे सीधा विदाउट पेन 61 और ये लॉस है तो माइनस कर दो, 39 का आधा एवरेज, सीधा पांच सेकंड का काम था, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वापस आपको सोचना है, ठीक है, मैंने यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं। चलिए देखिए कैसे करते हैं। यहाँ पे देखिए, एक चीज दो चीज खरीदता है जिसकी लागत इस अनुपात में होती है, ठीक है, कुल मिलाकर भाई उसका तो हम कुछ, ये तो टाइम पास होता है, लास्ट में देखना रहता है, हमें पता है। अब एक चीज पे बावन परसेंट लाभ और दूसरे पे तेरह परसेंट हानि है, अच्छा ठीक है। अब ओवरऑल दोनों मिला के कितना परसेंट लाभ या हानि है, वापस दोनों मिला के, अब दोनों की कॉस्ट दी है ना, तो एवरेज है, एवरेज, लेकिन ये सेम कॉस्ट नहीं है, तो वेटेड एवरेज, अगर आपको एवरेज पता चलता हो तो ऐसे भी कर सकते हो। देखिए दोनों तरीके से समझाता हूँ, एक है कंसेप्ट, दूसरा विजुअलाइजेशन। चलिए दोनों कर लेते हैं, लेकिन कंसेप्ट काफी बार अगर एवरेज सिंपल पता चल जाए तो बहुत ईजी है। आप सोचोगे यार यहाँ पे बावन परसेंट लाभ, यहाँ पे एक नहीं बोलना चाहिए, पहली वाली दूसरी वाली, अच्छा यहाँ दूसरी बोली ही है तो ठीक है, चलिए, पर तो भी पहली बोलनी चाहिए, पहली चीज और दूसरी चीज। चलिए तो पहली पे बावन परसेंट लाभ है, है ना, तो हम क्या करते हैं भाई, वेटेड एवरेज में ये बावन को पहले को पहला ये तीन का वेटेज देते हैं, प्लस यहाँ पे तेरह को दो का वेटेज देते हैं और एवरेज के लिए टोटल वेटेज पांच हुआ, बस बात खत्म। हाँ, लेकिन ये माइनस तेरह लिखना क्योंकि वो हानि है। अब क्या हुआ, एक सौ छप्पन और माइनस छब्बीस, एक सौ तीस डिवाइड बाय पाँच, छब्बीस परसेंट आंसर। कुछ भी नहीं है, आपका एवरेज आ जाएगा छब्बीस। है भाई कुछ कुछ भी है आप बताइए, अगर एवरेज पता चल गया तो कुछ भी नहीं। ये तो मैंने लिखा आपके लिए, आप तो सीधा यही करोगे ना, बावन इंटू तीन, अच्छा एक सौ छप्पन और माइनस छब्बीस, एक सौ तीस डिवाइड बाई पाँच, छब्बीस परसेंट टिक करो नेक्स्ट। दस सेकेंड ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, दस सेकेंड विदाउट पेन नेक्स्ट। हाँ, लेकिन अगर आपको इतना नहीं समझ में आता तो आप ऐसे कर लेते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी। मैं मान लेता यार तीन सौ रुपये की चीज़ है, दो सौ रुपये की चीज़ है, थ्री इस टू टू बोला है तो तीन सौ दो सौ मान लेते हैं। बाद में बोला है पहले पे बावन परसेंट लाभ हो रहा है तो मैं सोचता हूँ यार इसमें प्रॉफिट होगा कितना, बावन मल्टीप्लाइड बाई थ्री, एक सौ छप्पन का प्रॉफिट होगा। अच्छा, दूसरे पे तेरह परसेंट हानि, हानि है कितनी, दो सौ का तेरह परसेंट माइनस छब्बीस, दोनों मिला के कितना, एक सौ तीस। ये तो प्रॉफिट हुआ, आपका लाभ है। किस पे है, टोटल तो पाँच सौ रुपये है, परसेंटेज के लिए इंटू हंड्रेड है, बात तो वही हो जाएगी एक सौ तीस बटे पाँच, छब्बीस, सेम चीज है, है ना। लेकिन हाँ थोड़ा लंबा है क्योंकि कंसेप्ट बहुत सिंपल था कि एवरेज है, है ना, समझ जाते तो कुछ था ही नहीं। चलिए आगे बढ़ते, कोई बात नहीं, यहाँ पे समझते, पोज कर लीजिए वीडियो, पहले खुद करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। रेप्लिका लेना सीख जाओ, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए, दो घड़ियां खरीदी, एक की लागत मूल्य दूसरे की लागत मूल्य से एक चौथाई अधिक है। रेशियो में मैंने सिखाया है, एक चौथाई अधिक पता है ना, यानी एक चार की है तो दूसरा चार पे एक ज्यादा, पांच की है तो चार सौ पांच सौ ले लो ना भाई, एक चार सौ की है, दूसरी जो महंगी वाली है वो पांच सौ की। अब क्या बोला है यहाँ पे देखिए, प्रिय घड़ी को एक प्रिय नहीं होता भाई, ये देखिए ये ट्रांसलेशन वाले से कोई ना कोई मिस्टेक होती है, उसको नहीं समझ में आया, क्योंकि होता क्या है इंग्लिश में एक ही वर्ड होता है, डियरर मतलब प्रिय भी होता है लेकिन डियरर महंगी वाला भी होता है, तो उसका भी बेचारे का भाई, पर समझने वाली बात थी, चलो कोई बात नहीं, चलेगा। महंगी वाली, ठीक है, प्रिय नहीं, अब वैसे प्रिय वही होगी जो महंगी होगी, है ना, तो चलेगा। चलिए, प्रिय घड़ी को साढ़े बारह परसेंट और दूसरी को साढ़े सात परसेंट के लाभ पर बेचा, दोनों को लाभ पे बेच दिया, लेकिन प्रिय नहीं है वो महंगी है, महंगी वाली को साढ़े बारह परसेंट, तो कोई बात नहीं है, महंगी है ना, इसका साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह इंटू पाँच, तो इस पे लाभ हो जाएगा आपका सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। अच्छा, दूसरी को साढ़े सात के लाभ पे, तो साढ़े सात, साढ़े सात इंटू चार सौ तीस, तो भाई ये भी हो गया, तो आपकी भी ये कॉस्ट हो गई थी नौ सौ, प्रॉफिट हो गया नाइन्टी टू पॉइंट फाइव, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए क्या बोला है, इस प्रकार बिक्री लाभ के रूप में इतने रुपए मिले। क्या बोला है, लाभ के रूप में, इस प्रकार बिक्री, एक सेकंड ये थोड़ा गड़बड़ है, मुझे देखना पड़ेगा।
और इस तरह से उसको इतने रुपए टोटल विक्रय मूल्य मिला, ठीक है, लाभ के रूप में नहीं, इस तरह बिक्री के रूप में, ये लाभ भूल जाओ, बिक्री के रूप में इतने रुपए मिले। अब देखिए बिक्री का तो अच्छा यहाँ पे जो मैंने रेप्लिका बनाई है वहां देखो ना कितना मिला मुझे, इतना आपका लागत वैल्यू था, इतना लाभ हो गया, तो टोटल नौ सौ बयानबे पॉइंट पाँच मिला। बोल रहे ये इतना है तो इंटू दस ही तो है, दस गुना है, तो जो बोला हो दस गुना कर दो ना। क्या पूछा है, सस्ती वाली घड़ी की कीमत, सस्ती वाली कौन सी थी, ये रही चार सौ, दस गुना कर दो चार हजार आपका आंसर। रेप्लिका मेथड पता है ना भाई, वापस नहीं देखा तो मैंने रेशियो में सिखाया है, मैं यहाँ पे आपको आई बटन देता हूँ, रेशियो का भी दे देता हूँ, ठीक है, जैसे परसेंटेज का दिया रेशियो का भी दे देता हूँ, दोनों पढ़िए। ये बेस है, बेस क्लियर नहीं है तो उसके ऊपर बिल्डिंग कहाँ से बनेगी। अगर दिक्कत आ रही है तो वो कर लीजिए, बाकी फिर मेथड तो आप देख ही रहे हो, है ना, एकदम जबरदस्त। इस तरह से हम कर लेंगे काफी टफ क्वेश्चंस को भी, ठीक है। चलिए देखते वापस, पहले आप कीजिए, पोस्ट कीजिए तो ही तो पता चलेगा। देखिए कैसे करना है, मैं इसको हटा देता हूं। दो चीज बेचता है जिसकी बिक्री मूल्य इस अनुपात में है, ये तो हम कभी देखते नहीं, लास्ट में देखते अगर जरूरत पड़े तो। पहले पे साठ परसेंट लाभ और दूसरे पे इतनी हानि, तो पहले तो रेप्लिका ले लेता है, साठ परसेंट लाभ, कॉस्ट सेलिंग प्राइस, साठ परसेंट लाभ का क्या मतलब होता है, सौ एक सौ साठ पाँच आठ है ना, पाँच इंटू बीस सौ और आठ इंटू बीस एक सौ साठ, पाँच आठ। दूसरे पे ये वन बाई सेवन होता है, सात पे एक हानि यानी सात की चीज छह पे बेच दी। ये सब बेसिक क्लियर होना चाहिए। बाद में हम सोचते हैं यार लेकिन यहाँ पे बिक्री मूल्य इस रेशियो में है क्या, तीन और दो के रेशियो में तो नहीं है, तो अब क्या करें। ये भी मैंने सिखाया था रेशियो के क्वेश्चंस में काफी बार किया था, कोई बात नहीं, यहाँ पे मैं वापस बता देता हूँ, ठीक है। देखिए करना किस तरह से, इस दोनों को मैं सेम तो कर सकता हूँ ना, हमने किया है काफी बार, आठ और छह का एलसीएम चौबीस तो बना सकता हूँ कभी भी, तो कुछ नहीं करना, चौबीस तो बना सकता हूँ ना, तो चौबीस को तीन गुना बहत्तर, चौबीस का दो गुना अड़तालीस, तो क्या हुआ, बन गया ना, तीन और दो के अनुपात में बन गया। अब कुछ भी नहीं है, आठ को बहत्तर किया यानी इंटू नाइन किया था ना, तो इसको भी इंटू नाइन कर दो ना, फोर्टी फाइव। अच्छा छह को अड़तालीस किया था यानी आठ गुना किया था ना, तो यहाँ पे इसको भी आठ गुना कर दो, छप्पन। तो आपकी कॉस्ट जो है वो ये रेप्लिका में आ गई, सेलिंग प्राइस ये आ गई, हो गई बात। आपको पूछा है कितना परसेंट लाभ या हानि करता है, भाई लाभ करता है यानी देख लेते हैं ना टोटल कितना हुआ, एक सौ एक है ना, ठीक है, और यहाँ पे 120। तो भाई ये तो फायदा ही हो रहा है, है ना, आपका लाभ है, कितना लाभ है, उन्नीस रुपए, किस पे, 101 पे। अब ये परसेंटेज मत निकालना, 100 पे होता तो कितना होता, 19% होता, 101 पे तो 19 से थोड़ा 18 पॉइंट कुछ होगा ना, 18.789 कुछ होगा, है ना। गिनना नहीं है भी, ऑप्शन होंगे ना, 18 point something percent into hundred करके गिनने की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये सिंपल है। 100 होता तो 19 होता, अभी नीचे थोड़ा बढ़ने से वैल्यू कम हो जाती, इतना लॉजिक तो लगाना चाहिए। अगर दो ऑप्शन होते, ठीक है, 18.9 भी है, 19.1 भी है, इतने क्लोज भी है तो भी हमें पता है 19 से कम, बात खत्म, क्लियर। 18.9 के करीब जो भी है ठीक है, फाइन। चलिए, तो ये भी इजी था। नेक्स्ट वाला वापस पहले आपको करना है, देखिए किस तरह कर सकते हैं। ओके, ये सिस्टम इतने में लेके इतने में बेचा तो उसको 550 रुपए का प्रॉफिट हुआ है, लाभ हुआ है। अब देखिए क्या किया, दूसरे को लिया, लॉस पे बेचा, हानि कर दी, और ओवरऑल दोनों मिला के उसने ना कुछ हासिल किया ना कुछ खोया, यानी कि ना प्रॉफिट किया ना लॉस किया, है ना। तो उसका मतलब दूसरे पे फिर यहाँ पे जो प्रॉफिट किया है वो गंवा दिया, साढ़े पाँच सौ का लॉस कर दिया। अब यहाँ पे बोला ही है ना, साढ़े बारह परसेंट का नुकसान पर बेचा है, यानी कि वो तो हमें पता है ना वन बाई एट होता है, साढ़े बारह परसेंट। आठ रुपए की चीज जो थी उसको एक कम करके और बेच दिया है सात में, यही मतलब हुआ ना, इसका हमने रेप्लिका ले लिया, बाद में तो कुछ भी नहीं है, ये एक लॉस है वो साढ़े पाँच सौ है, तो सात वाली जो विक्रय मूल्य है वही ढूंढना है ना। दूसरी संगीत प्रणाली का विक्रय, वो संगीत प्रणाली जो भी हो, पर बिक्री लाभ खोजे, है ना, उसको कितने में बेचा है, तो भाई एक अगर साढ़े पाँच सौ है तो सात कितना होगा, सात इंटू साढ़े पाँच सौ यानी पैंतीस सौ प्लस तीन सौ पचास, अड़तीस सौ पचास, है ना। भाई कैलकुलेशन थोड़े अच्छे होने चाहिए, नॉर्मल नहीं किया जा। सात इंटू जीरो जीरो, सात इंटू पाँच पैंतीस का पाँच, तीन आपकी कैरी हो गई, सात इंटू पाँच पैंतीस और वो तीन अड़तीस, ऐसे नहीं, डायरेक्ट दिख जाना चाहिए कि सात इंटू पाँच सौ पैंतीस सौ प्लस साढ़े तीन सौ ही होगा, है ना। तो फटाफट चलिए नेक्स्ट वाला। तो मैं साथ में जो जो परफेक्ट शॉर्टकट है आपको बताता जा रहा हूँ, कैलकुलेशन के जो जो शॉर्टकट है वो भी बोलता जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए वापस इसको कर लीजिए पोस्ट, पहले खुद को करना है, मैं तो यहाँ पे आपके लिए हाजिर हुई हूँ। देखिए कैसे सोचना है। अच्छा यहाँ पे इंग्लिश वाला वर्जन क्यों आ गया, चलो कोई बात नहीं, मैं हिंदी में यहाँ पे इतनी जगह तो इनफ है हमारे लिए, है ना, कोई बात नहीं। यहाँ पे ये थोड़ी गड़बड़ है, इंग्लिश नहीं हिंदी रखना चाहिए था, चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए पहले तो मैंने बोला इसको कभी यूज नहीं करते, वो टाइम पास कर लेता है, उसको यूज किया मतलब फंस गए। हम पहले रेप्लिका हमारे फिगर्स की लेते हैं। तो यहाँ पे ना तो सौदे में घाटा होता है ना ही फायदा होता है, नो प्रॉफिट नो लॉस, ठीक है भाई। दोनों वस्तुओं को सेम प्राइस पे बेचता है, चलो ठीक है। पहले वस्तु को पच्चीस टके लाइफ पे भेजा है, पच्चीस प्रतिशत, यानी इसका मतलब हुआ देखिए सौ रुपए की चीज एक सौ पच्चीस पे बेची है, रेप्लिका बना रहे हैं, उसने जो जो कंडीशन दी है उस सबको हम देख रहे हैं। 25% लाभ पर बेचा है तो ये हो गया, 25% लाभ तो हो गया है ना। अब दूसरी वस्तु को ऑब्वियसली हानि पे बेचा होगा, क्योंकि ना तो घाटा है ना तो फायदा है, यानी दूसरे को यहाँ पे 25 जो प्रॉफिट किया है वो 25 का लॉस दूसरे में करना ही है। और एक चीज, दोनों वस्तुओं को सेम प्राइस पे बेचता है तो फिर यहाँ दूसरे के लिए 125 बना सकता हूँ। अब यहाँ पे 25 का जो लाभ हुआ है, 50 की हानि भी तो करनी है तो 150 ही करना पड़ेगा, तो ये तो टोटल ढाई सौ ढाई सौ हो जाएगा ना, ना भाई ना कोई फायदा है ना लाभ ना हानि, हो गया ना। तो ये परफेक्ट बैठ गया, जो जो बोला है सबके हिसाब से बैठ गया। अब बोला क्या है, दूसरी वस्तु पर किस परसेंट की हानि हुई, भाई यहाँ पे यहाँ कितनी हानि हुई, 25, किस पे, 150 पे, यानी कि one by six, one by six होता है sixteen point six six percent, या तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन कर दो राउंड फिगर, या तो sixteen two by three percent, जो भी आपके ऑप्शन में जिस तरह से दिया हो दे दीजिए। तो ये आप देख रहे हो, पहले आपने किया होगा, आपने किस तरह सोचा और कैसे हो सकता है, है ना। हाँ, होपफुली अभी हम काफी आगे बढ़ गए, काफी लोगों का आंसर इसी तरह से बन रहा होगा, ऐसी हम आशा रखते हैं। लेकिन ये वीडियो देख लीजिए पूरा अच्छी तरह और बाद में क्वेश्चंस कीजिए, निकलेंगे, है ना। पहले सोचना पड़ेगा, मेहनत का काम है, पर बाद में बहुत अच्छा है, है ना। चलिए तो ये तो हटा देते हैं, यहाँ पे वापस पहले सोचना है आपको, ठीक है। पोस्ट कर देते हैं वीडियो, पहले आप कर लेते हैं। चलिए देखिए कैसे करते हैं, समझते हैं। चार हजार रुपए की चीनी खरीदी, कोई वो हमें उससे कोई लेना देना नहीं होता, आपको पता है। एक तिहाई इतनी परसेंट हानि पर, एक का पांचवा भाग उतने परसेंट लाभ पर, और बाकी का ओके। तो कुछ ऐसी चीज सोचो ना जो तीन से और पांच से डिवाइड हो जाए, यानी पंद्रह। तो ऐसा सोच लो ना कि भाई पंद्रह चीज थी, बस ये बहुत इजी है। अब बहुत इजी हो गया, क्यों? क्योंकि टोटल अगर पंद्रह चीज है तो ये वेटेड एवरेज ही हुई ना, तीन अलग अलग चीज का कंबाइंड एवरेज। समझ में आ रहा है? वो समझ में आना चाहिए, तो फिर कुछ भी नहीं है। तो एक तिहाई, देखिए इसका एक तिहाई यानी हो जाएगा पांच का वेटेज, एक पांचवा, इसका पांचवा भाग हो जाएगा तीन का वेटेज, और शेष बाकी का पंद्रह में से आठ गए तो सात का। तो ये तीन चीज है, हमने जो पंद्रह बेची है तीन टुकड़ों में बेची है, है ना। तो ये आपके हो गए वेटेज, और हर एक का इसका ले लेते हैं दस परसेंट यानी माइनस वन बाई टेन, हानि है तो माइनस, तो एक तो ये हो जाएगा, प्लस इसमें ये क्या होता है थ्री बाई एट है ना, तो थ्री बाई एट, और वो क्या है लाभ है, तो लाभ है तो थ्री बाई एट नॉर्मल कर लेते हैं, प्लस ये होता है टू बाई सेवन है ना, और वो क्या है बढ़त पर है, मतलब वो भी लाभ पे बेचा है, तो इंटू टू बाई सेवन। तो भाई ये टोटल प्रॉफिट, लेकिन डिवाइड बाय पंद्रह मत भूलना, वेटेड एवरेज है ना, वो वेट्स का टोटल नीचे जाता है।
इतनी सी चीज़ है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये तो गिन लेंगे ना, ये हो जाएगा भाई माइनस, यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस वन बाई टू, है ना, प्लस नाइन बाई एट और प्लस टू और डिवाइड बाय पंद्रह। अब यहाँ पे आठ एलसीएम ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आठ ले लेंगे तो सोलह नौ पच्चीस माइनस चार इक्कीस बाई आठ नीचे जाएगा एक सौ बीस, है ना। परसेंटेज के लिए इंटू हंड्रेड यानी फाइव बाई सिक्स, एक सौ पाँच बटे छः, इतना परसेंट आपका एग्जैक्ट आंसर भी है। प्रॉफिट ही है ना, प्रॉफिट ही हो रहा है। तो चलिए भाई ये तो कर सकते हैं। छः इंटू एक छः, चार बचे फोर्टी फाइव, छः इंटू सत्रह पॉइंट पाँच, है ना, ये आपका प्रॉफिट है। तो ये चीज़ है भाई, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। थोड़ा समझना है कि वेटेड एवरेज है, है ना। फिर विजुलाइज करना होता तो पंद्रह चीज़ को सौ सौ रुपये पर वो थोड़ा प्रॉब्लम आती है ना, ये वेटेड एवरेज इजीली हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि वो सौ वाले में ये फिर टू बाई सेवन थोड़ा फ्रैक्शन में कैलकुलेट करना, वैसे भी हमने किया ही है यहाँ पे, बात वही है, समझा करो बस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते वापस, पहले आपको पोस्ट करना है, आपको इसको करना है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है, तो ही पता चलेगा। देखिए कैसे करते हैं, रेप्लिका लेनी है, कुछ भी तो नहीं है। पचास घोड़े खरीदे हैं, उसमें से पंद्रह को बीस प्रतिशत, पच्चीस को सोलह प्रतिशत के लाभ पे, बाकी को लागत मूल्य पर बेचा। अच्छा भाई, तो भाई प्रतिशत पता नहीं तो सौ रुपए का मान लेते हैं ना कि भाई सब सौ सौ रुपए के घोड़े थे, हमने मान लिया सौ सौ रुपए के घोड़े थे, ठीक है। अब देखते हैं, तो भाई पंद्रह का बीस परसेंट लाभ हुआ ना, तो पंद्रह बीस बीस रुपए, पंद्रह पे फायदा हुआ, तो फायदा कितना हुआ तीन सौ, पंद्रह गुना बीस। अच्छा पच्चीस पे सोलह परसेंट कितना होगा, पच्चीस मल्टीप्लाई बाय सिक्सटीन, चार सौ। और बाकी को तो लागत मूल्य पे बेचा और कोई प्रॉफिट हुआ नहीं, तो सात सौ रुपये प्रॉफिट हुआ। जो बोला है उस हिसाब से सात सौ रुपये का प्रॉफिट होता है हमारे एग्जाम्पल में, अगर कॉस्ट हंड्रेड लेते तो, है ना, लागत मूल्य सौ ले ली है तो। अब बोलता है अगर मैंने सभी को अठारह परसेंट के लाभ से बेच दिया होता, यानी सभी के सभी जो पचास है ना उस पर अठारह अठारह रुपए के प्रॉफिट करता तो तो प्रॉफिट हो जाता नौ सौ। तो बोला तो मुझे पाँच सौ साठ अधिक मिलते। पाँच सौ साठ कहाँ भाई, यहाँ पे देखते तो दो सौ ही अधिक मिलते, मेरे रेप्लिका में तो दो सौ ही अधिक मिलते ना। तो वो जो दो सौ है उसको उन्होंने बोला है पाँच सौ साठ है। अच्छा तो फिर पूछा क्या है, एक घोड़े का लागत मूल्य ज्ञात करना है, जो दो सौ है वो कितना, फिर ये रहा ना दो सौ अगर पाँच सौ साठ है तो ये जो सौ मैंने सोचा है मेरे एग्जाम्पल में वो रियल में होगा कितना, दो सौ अगर इतना है तो सौ आधा ही तो होगा ना, दो सौ अस्सी, बात खत्म, पाँच सौ साठ का आधा, है ना। तो ये चमत्कार है भाई, चमत्कार को कीजिए नमस्कार, और ऐसे ही आप भी कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सोचिए, इतने एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, आपके लिए ही लेके आया हूँ, समझा करो भाई। इतनी तरह से मैं आपको अलग अलग तरीके से करवा रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी बस, ठीक है। चलिए वापस यहाँ पे वीडियो को पोस्ट कीजिए, कीजिए इसको सॉल्व। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मजा आएगा इसमें, है ना। देखिए कैसे करना है, यहाँ पे देखते देखिए भरवा खिलौना तैयार किए भाई, जो भी खिलौने तैयार किए, ठीक है। मखमली पर ये खर्च, ये खर्च, ये खर्च, जो भी खर्चा किया भूल जाओ, 270 खिलौने वो सब भूल जाओ। ये समझो 50 प्रतिशत कुछ वरिष्ठ छात्रों द्वारा बलपूर्वक, भाई सीनियर होते हैं ना, तो उन्होंने क्या बोला, भाई तूने खिलौने तो बना, बनाए स्टूडेंट्स ने, क्या बोला भाई ये मुझे आधे प्राइस में चाहिए बस, है ना, भले तेरी जो भी प्राइस है तो सौ रुपये मान लेते हैं ना। अच्छा, उसने पचास प्रतिशत और बाकी पचास प्रतिशत पे लाभ हासिल करने के लिए, तो भाई एक काम करता हूँ, दो खिलौने ही समझ लो, पचास पचास प्रतिशत यानी एक एक मान लो, दो खिलौने बढ़ाए बनाए थे, ठीक है, दोनों सौ सौ रुपए के मान लो ना, तो भाई आपकी लागत वैल्यू थी दो सौ, हाँ या ना, कोई दिक्कत है या नहीं है। अब थोड़ा समझा करो, यहाँ पे दो में से एक पे तो ऑलरेडी वो सीनियर्स ने क्या बोला, आधी प्राइस पे खरीद लिया, सौ की जगह पचास में खरीद लिया। अब बाकी को कितने पे बेचना चाहिए वो तो पूछा है, बचे हुए खिलौनों को कितने प्रतिशत लाभ पे बेचना चाहिए वो तो पूछा है कि जिससे हो क्या, जिससे पचास परसेंट लाभ हासिल करना है, पचास परसेंट ये आपका लागत मूल्य है, उसका पचास परसेंट तो सौ होता है आधा, तो तीन सौ टोटल आपको कमाने हैं, पचास यहाँ से मिले तो यहाँ से फिर ढाई सौ कमाने पड़ेंगे, हाँ या ना, तो ही तो टोटल तीन सौ हो जाएगा। बस ये थोड़ा विजुअलाइजेशन रखो, कुछ भी नहीं है, बात खत्म। अब बोला है दूसरे पे कितना फायदा हुआ, सौ की चीज मानी थी, ढाई सौ पे बेचनी है तो डेढ़ सौ परसेंट, दूसरे को डेढ़ सौ परसेंट प्रॉफिट पे बेचना पड़ेगा, इतना लाभ करेंगे तो जाके दोनों मिला के पचास परसेंट का प्रॉफिट होगा। क्लियर है, सिंपल है, तो कुछ भी नहीं है भाई। देखिए अगर आपके पास थोड़ा लॉजिक होता तो आप ऐसे भी समझ सकते थे, क्योंकि ये तो दोनों इक्वल ही था ना, तो आप ऐसा भी समझ लेते ना, पहले पे पचास परसेंट लॉस है, दूसरे पे कितना परसेंट फायदा कि जिससे एवरेज पचास परसेंट आया, हो गया। अब देखिए दो उधर गया सौ, माइनस फिफ्टी प्लस कितना करे तो सौ होता है, डेढ़ सौ, तो ये एवरेज से भी हो जाता इस तरह से, समझ में आ रहा है। ये चीजें हैं, यहाँ पे मैंने आपको विजुलाइज कराया, लेकिन कंसेप्ट तो यहाँ पे भी था, है ना, क्योंकि दो चीज थी ना, दोनों चीज मिला के, अब दोनों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का मतलब इक्वल ही तो है, और परसेंटेज में पूछा है तो क्या है, हम उसके कोई फिगर का ये सब टाइम पास है, उसके कोई फिगर लेना मत, टाइम पास हो जाएगा, है ना। वो तो मैंने सिखाया है कि हम अपनी रेप्लिका बनाते हैं, उसके फिगर से कोई लेना देना नहीं होता, बस ये चीज है, है ना। तो अलग अलग क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं जिससे आपके माइंड में मैं पूरा हैमरिंग कर रहा हूं कि आपको समझ में आए। ऐसे क्वेश्चन आप यू कर लो, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। वापस यहाँ पे आप पोज कीजिए, आई थिंक लास्ट क्वेश्चन रखा है मैंने वीडियो में, पोज कर दीजिए, इसको सॉल्व कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए किस तरह कर सकते हैं। दो खिलौने, बिक्री मूल्य है दो और एक का अनुपात। अच्छा देखिए, पहले पे 25% लाभ करना है, हमें पता है चार पाँच है ना, सौ एक सौ पच्चीस यानी कि चार पाँच, तो ये आपने एक रेप्लिका बना दी। अच्छा दूसरे पे वन बाई सेवन लाभ, सात पे एक, सात की चीज आठ पे बेच लो, पता है ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। औसत लाभ परसेंट आपको ढूंढना है दोनों मिला के, लेकिन कोई कंडीशन दी थी ना, बिक्री मूल्य इस रेशियो में, बिक्री मूल्य तो पांच और आठ हमें दिख रहा है, सेम किया जा सकता है, चालीस किया है ना, सेम क्वेश्चन है, चालीस कर सकते हैं, लेकिन चालीस नहीं करना, सेम थोड़ी करना है, इस अनुपात में करना है। तो चालीस बट्टे चालीस को दो से गुना कर दो, अस्सी यहाँ पे बनाना है, चालीस तो हो गया ना दो और एक का रेशियो, इसको इतना बनाना है, इसको इतना, हो गया कि नहीं, दो और एक का अनुपात हो गया। अब क्या करना है, तो पांच को अस्सी यानी सोलह गुना, तो चार को भी सोलह गुना, आठ का चालीस यानी पांच गुना, सात का भी पांच गुना पैंतीस, तो टोटल आपकी कॉस्ट कितनी आ गई 99 है ना, और सेलिंग प्राइस 120। पूछा क्या है, तो औसत यानी सब मिला के कितना लाभ हुआ भाई, सब मिला के तो आपने यहाँ पे अच्छा खासा कमाया, कितना इक्कीस रुपए कमाया। किस पे होता है हमेशा 99 पे गिनना नहीं होता, 99 पे इक्कीस है तो 100 पे ही होता है ना परसेंटेज, इक्कीस पॉइंट समथिंग होगा, इक्कीस पॉइंट एक दो कुछ है ना, गिनना नहीं होता, इजी है, इक्कीस पॉइंट एक दो जो भी ऑप्शन में हो, दोनों नहीं होंगे वो भी क्या चाहते हैं, आप स्मार्ट कितने हो, और हो गए तो इंटू हंड्रेड कर ही सकते, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। ये सात बाई तैंतीस ही होता है, ठीक है, तो सात सौ बाई तैंतीस परसेंट, पर ऐसा कुछ होगा नहीं, ठीक है। तो आप देख लीजिए तैंतीस इंटू दो कर दो छियासठ, चालीस एक सात है ना, इक्कीस सेवन बाई थर्टी थ्री परसेंट भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पॉइंट वन में भी गिन सकते हो, पर कोई ज़रूरत है नहीं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा, और ऐसे ही और एक शॉर्टकट वाला वीडियो देखना है तो यहाँ पे मैं आई बटन पे दे देता हूँ, देखिए बहुत मजा आएगा, आप एंजॉय करोगे, ठीक है। इनकेस आपने नहीं देखा भाई तो वो भी देख लीजिए। और यहाँ पे देखिए हमारी Btitude की ऐप भी है, आप यहाँ पे गूगल स्टोर पे जा सकते हो, गूगल स्टोर पे जाके आप जस्ट जो प्ले स्टोर है वहाँ पे आप Btitude टाइप कीजिए, हमारा ऐप फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर दीजिए और बहुत ही बढ़िया आपका ऐप के थ्रू पढ़ाने का तरीका है। अगर आपको जानना है और अगर आप इसमें से कोई भी कोर्स कर रहे हो ना तो उसके Btitude कोर्सेज है। आपको मैं यहाँ पे और एक आई बटन दे देता हूँ, चले जाइए देख लीजिए किस तरह से हम पढ़ाते हैं, ठीक है, पैकेजेस किस तरह है। और उसके बाद भी अगर आपको कोई क्वेरीज है तो फिर आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो, आपकी क्वेरीज रिजॉल्व कर दी जाएगी, ठीक है। पर अगर आपको कोई भी पेड बैच करनी है तो वहाँ पे आप चले जाइए और आपको डेमो भी मिलता है, ठीक है, आपको वहाँ पे डेमो भी मिलता है। एक वीक तक आप पेड बैच किस तरह पढ़ाते वो डेमो मिलता है, जिससे आपको पता चले वो एक्सपीरियंस जो हाई क्लास एक्सपीरियंस है वो आपको मिलेगा, ठीक है। अच्छा भाई, तो अगर आपको ये अच्छा लगा है तो आपको पता है, लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, है ना। प्लीज़ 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 अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो मुझे लगता है मुझे मानते हो, आपको मज़ा आ रहा है, तो फिर इतना हक तो बनता है ना मेरा भी आप पे, है ना। लाइक कीजिए, शेयर होना चाहिए, कमेंट डालिए भाई, काफ़ी क्वेश्चंस किए आपने, कौन सा अच्छा लगा, कौन सा बहुत बढ़िया तरीके से मैंने किया, आपका आइडिया नहीं आ रहा था, जो भी आपको फील होता हो आपका फीडबैक दीजिए, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब जैसे ही करोगे बाजू में मिल जाएगा आपको बेल आइकन, बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि मेरे हर नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए और आप हर एक वीडियोस को जैसे ही मैं अपलोड करूँ आप देख सको और सीख पाओ और एक बहुत ही मज़ेदार आपका एक्सपीरियंस हो, ठीक है। So keep watching, keep learning and keep enjoying.